Dear students, Bernoulli's principle का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन होता है to study water discharge from a large tank. मान लीजिए कि आपके पास एक लार्ज टैंक दे रखा है और टैंक में नीचे कहीं या तो साइड वॉल में या कहीं बॉटम में एक ओपनिंग बनी हुई है, एग्जिट बना हुआ है जिससे कि लिक्विड निकल रहा है और आपको पता करना है कि जो लिक्विड निकल रहा है उसकी स्पीड क्या है। तो इस क्वेश्चन को आप बर्नौलीज प्रिंसिपल का यूज़ करके बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। बर्नौली प्रिंसिपल में हमें सिखाया गया है कि हम लोग कोई एक स्ट्रीम लाइन ले लें और उस स्ट्रीम लाइन के अलोंग दो पॉइंट्स ले लें, वन और टू, और दोनों पॉइंट्स पे P plus rho G H plus half rho V square, pressure plus potential energy वाला टर्म प्लस काइनेटिक एनर्जी वाला टर्म, ये तीनों का सम कांस्टेंट होता है। ये हम लोगों ने सीखा है बर्नौलीज प्रिंसिपल में। तो आप इस टैंक में भी देख सकते हैं कि मान लीजिए कि वन से स्टार्ट करता हुआ मैं कोई स्ट्रीम लाइन ले लूँ, ऐसे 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 आया और ये इधर बाहर निकला, पानी यहाँ से निकला, तो जो टू पॉइंट हमने लिया है ना वो कहाँ पर है, इस एग्जिट के जस्ट बाहर है, ठीक है, इसके जस्ट बाहर है, क्योंकि जस्ट बाहर का ही मुझे स्पीड पता करना है कि जो वाटर है इस लार्ज टैंक से किस स्पीड से निकल रहा है। तो हमने दो पॉइंट्स लिए, वन और टू। तो वन पॉइंट पे प्रेशर क्या हो जाएगा, पी वन प्लस वहाँ पर वेलोसिटी मान लेते हैं कि we one है तो हो जाएगा half rho V one square, और इस वन पॉइंट की हाइट मान लेते हैं इस टैप से एच हाइट है, ये वाला हाइट एच है, तो इसको हम लोग ऐसे लिख दें rho G H, this is equal to second point के लिए सब कुछ लिखेंगे तो हो जाएगा P two plus half rho V two square plus ये हम लोग को ज़ीरो करना पड़ेगा, ये वाला टर्म यहाँ पे ज़ीरो लिखना पड़ेगा क्योंकि जो सेकंड पॉइंट है ना इसका हाइट अगर हम लोग ज़ीरो लें तो फर्स्ट पॉइंट जो है वो हाइट एच पे है। तो ये कैसे आया इसको ध्यान से देख लीजिए, ये सिंपल बर्नौलीज प्रिंसिपल से आया है। पॉइंट वन के लिए हमने लिखा P one pressure, V one यहाँ पर वेलोसिटी है, वेलोसिटी किसकी, लिक्विड की, जो लिक्विड नीचे जा रहा है ना, यहाँ से तो नीचे जाएगा तभी तो यहाँ तक पहुँचेगा। लिक्विड का जो फ्री सरफेस है उस फ्री सरफेस पे जो वेलोसिटी या स्पीड ऑफ वाटर है उसको हमने we one लिखा है, और ये जो फ्री सरफेस है इस इंस्टेंट पे हाइट एच पे है, तो हमने रो जी एच यहाँ कर दिया, यहाँ पर कर दिया P two plus half rho V two square, यहाँ पर वेलोसिटी है we to जो हमें फाइंड करना है, और इस पॉइंट टू का हाइट जो है हमने ज़ीरो रेफरेंस ले लिया है, यानी कि इसको रेफरेंस लेवल मानते हुए पॉइंट वन का हाइट निकाला तो वो एच है, तो इसलिए यहाँ पर ज़ीरो हो गया। अब इसमें आपको एक बात और ध्यान में देना पड़ेगा कि ये जो P1 है और जो P2 है दोनों इक्वल है और दोनों एटमॉस्फेरिक प्रेशर P atom के बराबर होंगे, P atmospheric के बराबर होंगे। क्यों बराबर होगा, सिंपल सा फंडा है। ये जो पॉइंट वन है ये तो ओपन एटमॉस्फेयर को एक्सपोज्ड है ना, ये तो फ्री सरफेस है, ओपन एटमॉस्फेयर को एक्सपोज्ड है, इसलिए यहाँ पर प्रेशर जो है वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर हो गया। ध्यान रखिए, अगर क्वेश्चन की सेटिंग में ऐसा हो जाता कि यहाँ पर जो टैंक है इसको आपने क्लोज कर दिया है और अंदर में कुछ प्रेशराइज्ड एयर है या कोई दूसरा टाइप का एयर है या अंदर में जो एयर है उसमें प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर नहीं है, तो P1 की जगह आप P atmospheric नहीं लिख सकते हैं। उसी तरह ये जो सेकेंड पॉइंट है इसको थोड़ा ध्यान से देखिए। सेकेंड पॉइंट हमने कहाँ लिया है, जहाँ पर ये टैप खुल रहा है ना, जो एग्जिट हो रहा है, जहाँ पर पानी इस टैंक से बाहर निकलना स्टार्ट किया, यानी कि ये जो पॉइंट टू है ये भी एक्सपोज टू एटमॉस्फेयर है, इसलिए P2 जो है ये भी एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर होगा, ये जो P1 है ये भी एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर होगा, तो दोनों को हम लोग कैंसिल आउट कर सकते हैं, P1 और P2 cancel हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। कुछ बच्चों को मैंने देखा है यहाँ पर कंफ्यूज होते हुए कि वो सोचते हैं कि सर ये आपने पॉइंट टू को यहाँ लिया है, थोड़ा सा अगर हम लोग अंदर आ जाएं तो यहाँ पर तो प्रेशर हो जाएगा P atmospheric plus rho G H. तो ये सब सोच करके बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। अब उसमें प्रॉब्लम क्या होगी कि अगर आप अंदर चले गए हैं तो अंदर में वेलोसिटी कितनी होगी, प्रेशर क्या होगा, बहुत कन्फ्यूजन होगा। तो इसलिए हम लोग पॉइंट टू जो है वो जस्ट आउटसाइड द टैप लेते हैं और वो वाला जो पॉइंट है वो एटमॉस्फेयर की तरफ खुला हुआ है, इसलिए P2 जो है वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर हो जाता है। तो ये दोनों टर्म तो कैंसिल हो गए, तो इक्वेशन मेरा रिलेटिवली आसान हो गया। लेकिन अभी भी आप देख रहे हैं कि आपके पास अननोन दो है, V1 और V2, unknown दो है, इक्वेशन एक ही है। तो दूसरा इक्वेशन कहाँ से आएगा? दूसरा इक्वेशन आएगा इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी से, क्योंकि आप जान रहे हैं कि जितना पानी ऊपर से नीचे आएगा उतना ही पानी तो इधर निकलेगा। अब हम लोग मान लेते हैं कि ऊपर में जो क्रॉस सेक्शन एरिया है वो है A1 और यहाँ पर क्रॉस सेक्शन एरिया है A2, तो हम लोग ये लिख सकते हैं A1 V1 this is equal to A2 V2, बिल्कुल लिख सकते हैं इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी से। तो आपके पास दो इक्वेशन आ गया, दो अननोन आ गया। अब आप आसानी से V1 और V2 दोनों को यहाँ से फाइंड कर सकते हैं। तो इस V1 को हम लोग एलिमिनेट कर दें तो पहले तो हम लोग ये लिख सकते हैं half rho V2 square minus V1 square this is equal to rho G H. अच्छा, दोनों साइड में रो रो है तो भाई तुम रो क्यों रहे हो, रो और रो यहाँ से कैंसिल हो जाओ। अब we one square को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, V one square is equal to V two square into A two square by A one square, equation of continuity से आप लिख सकते हैं। तो we one square को आप यहाँ पर सब्स्टिट्यूट कर दीजिए, we to square common बाहर निकाल लीजिए। अब ये सिंपल कैलकुलेशन है, तो ये हमने we to find कर लिया। We to क्या है? Velocity of liquid coming out from this end, इसी को कहते हैं वेलोसिटी ऑफ एफ्लक्स। और ये जो हमने वेलोसिटी फाइंड किया है इसको कहते हैं Torricelli's Theorem. अब ये तो हमने एग्जैक्ट फॉर्मूला फॉर V2 लिख दिया है, लेकिन आप जानते हैं कि ये लार्ज टैंक है तो जो A1 है वो A2 से तो बहुत ज़्यादा बड़ा होगा, यानी कि A2 by A1 एक बहुत ही छोटा क्वांटिटी होगा, A2 by A1 square तो और छोटा क्वांटिटी होगा, this will be tending to zero. यानी कि उस केस में हम लोग क्या लिख सकते हैं, ये जो डिनोमिनेटर है ये वन हो जाएगा, क्योंकि A2 by A1 whole square this is a very very small quantity. तो उस केस में हम लोग सीधे सीधे लिख सकते हैं कि V2 is equal to root under two G H. तो जनरली आपको बुक्स में या क्वेश्चंस में यही फॉर्मूला यूज़ करना पड़ेगा, V2 is equal to root under two G H. तो यहाँ से आप देख रहे हैं कि जैसे जैसे हाइट घट रहा है, वेलोसिटी ऑफ एफ्लक्स या जो लिक्विड के निकलने की वेलोसिटी है, स्पीड है, वो घटता जा रहा है। अब इसी डिस्चार्ज के कॉन्सेप्ट से एक रिलेटेड कॉन्सेप्ट होता है कि मान लीजिए कि इनिशियली हाइट एच आई है, इनिशियल हाइट है, तो कितने देर के बाद आप एच फाइनल हाइट पे पहुंच जाइए, यानी कि कितना टाइम लगा लिक्विड को लेवल एच आई से डिक्रीज करके एच एफ जाने तक। यानी कि आपको टाइम ऑफ डिस्चार्ज अगर पूछे तो उसको कैसे फाइंड करिएगा, वो भी बहुत सिंपल है, सिंपल कैलकुलस है इसमें और कुछ नहीं है। आप टाइम dt को ध्यान में रखिए कि dt time में इस एग्जिट साइड से कितना लिक्विड निकलेगा। अगर उस टाइम इंस्टेंट पे वेलोसिटी है v2, तो हम लोग ये लिख सकते हैं कि v2 dt length of liquid निकलेगा यहाँ से। मैं बात कर रहा हूँ किसी एक आर्बिट्रेरी टाइम इंस्टेंट t की, जिस टाइम पे वेलोसिटी ऑफ एफ्लक्स यहाँ से क्या था, v2 था। वेलोसिटी v2 है तो dt time में लेंथ ऑफ लिक्विड जो निकल रहा है कितना हो जाएगा, v2 into D T हो गया, ठीक है, इसका लेंथ हो गया v2 into D T. Cross section area कितना है इस एग्जिट का या इस टैप का या इस नल का, A2 है। तो कितना लिक्विड वॉल्यूम इधर से निकल रहा है dt time में, उसको हम लोग ऐसे लिख दें A2 into V two into D T. अब उतने ही टाइम में मान लीजिए कि जो हाइट है वो डी एच हाइट से रिड्यूस हुआ, डी एच हाइट से वाटर सरफेस की हाइट रिड्यूस हुई, कितने टाइम में, dt time में। मान लेते हैं कि जो वाटर का हाइट है वो डी एच हाइट से रिड्यूस हुआ dt time में, तो इस डी एच हाइट से रिड्यूस होने के कारण कितना वाटर इस टैंक से निकला, बहुत सिंपल है, इसका क्रॉस सेक्शन एरिया है A one, cross section area into height A one into D H, तो हम लोग ये लिख सकते हैं A one into D H this is equal to this, और यहाँ माइनस करना पड़ेगा। माइनस क्यों करना पड़ेगा, माइनस इसलिए करना पड़ेगा क्योंकि ये डी एच तो रिड्यूस हो रहा है ना। पहले मान लीजिए कि हाइट था 10 सेंटीमीटर, अब घट कर हो गया 9 सेंटीमीटर, तो एच तो रिड्यूस हुआ इसलिए डी एच नेगेटिव हुआ, डी एच नेगेटिव हुआ इसलिए हमने एक माइनस और डाल दिया ताकि ये डी एच और माइनस मिलकर के एल एच एस पॉजिटिव हो जाए, क्योंकि आर एच एस क्या है, आर एच एस तो एक पॉजिटिव नंबर है। ये सिंपल हमने इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी से कह सकते हैं या कंजर्वेशन ऑफ वॉल्यूम से आप लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं।
dt time में जितना लिक्विड इधर से निकला, इस टैप से निकला, कितना निकला, A two into V two into D T, उतना ही लिक्विड तो इस लार्ज टैंक से डी टी टाइम में निकलेगा, इसलिए हमने दोनों को इक्वेट कर दिया। तो इस डी टी को आप एल एच एस में ले जाइए तो ये हो जाएगा D H by D T, यहाँ से भाई डी टी तुम भाग जाओ। अब इस चीज़ को आप चाहें तो डायरेक्टली इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी से भी लिख सकते थे, उसी चीज़ को मैंने थोड़ा सा लंबा खींच के लिखा। इधर क्या है, D H by D T है, velocity of liquid this side, cross section area A one है तो हो गया A one into D H by D T, this is equal to cross section area A two है तो A two into V two. Minus इसलिए देना पड़ा क्योंकि D H by D T negative है, एज टाइम इंक्रीजेज एच तो रिड्यूस हो रहा है ना, तो D H by D T अपने आप में एक नेगेटिव नंबर आएगा, लेकिन ये V two, A two, A one सब पॉजिटिव है तो इसलिए हमने यहाँ पर माइनस कर दिया। ये आ जाएगा इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी से। तो आप इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी से डायरेक्टली लिखिए या आप वॉल्यूम कंजर्वेशन करके लिखिए, दोनों चीज़ तो सेम है ना, इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी भी तो वॉल्यूम कंजर्वेशन से ही आता है। तो हम लोग लिख देते हैं minus A one into D H by D T, this is equal to V A two into V two. V two क्या है भाई, we to तो है रूट टू जी एच, तो आ जाओ we to. तो अब देखिए हमें एक सिंपल सा एच और टी में रिलेशन मिल गया है। इस ए टू को भी हम लोग इधर ले जाएं, इधर ले जाते हैं, चलो भाई तुम इधर आ जाओ। इस रूट एच को हम लोग एल एच एस में ले जाते हैं इस साइड, और डी टी को इधर ले जाते हैं। सिंपल ये सब मैनिपुलेशन है, आप लोगों ने डिफरेंशियल कैलकुलस में देखा ही होगा। अच्छा, अगर आप चाहें कि we to का एग्जैक्ट फॉर्मूला लिखना चाहें तो आप ये वाला फॉर्मूला भी लिख सकते हैं, कोई रोक टोक नहीं है। उस केस में क्या होगा, नीचे में एक ये वाला जो रूट फैक्टर है ना वो आ जाएगा, तो वो भी मैं लिख देता हूँ। अब इसको आप इंटीग्रेट कर दीजिए टाइम जीरो से टी तक, और h क्या हो जाएगा, h initial से लेकर के h final तक। तो ये आपको तो ये आपको टाइम ऑफ डिस्चार्ज दे देगा। ये बहुत सिंपल कैलकुलेशन है, कुछ नहीं है, इससे मत घबराइए क्योंकि ये तो कांस्टेंट है, इधर भी कांस्टेंट है। आपको इंटीग्रेट करना है d h by root h. तो d h by root h को जब इंटीग्रेट करिएगा तो ये आपको मिल जाएगा टू टाइम्स रूट एच। आप अपर और लोअर लिमिट एच आई और एच एफ इसमें डाल दीजिए तो टाइम ये हो जाएगा A one by A two रहेगा two times root H I minus root H F divided by root two G, और ये वाला फैक्टर रहेगा ही one minus A two by A one whole square जो यहाँ से हमने लिया है ना। इस फैक्टर को आप निगलेक्ट कर सकते हैं, बहुत सारे बुक्स में ये वाला फैक्टर तो रहता भी नहीं है, क्योंकि ये फैक्टर क्या हो जाएगा, ये तो ऑलमोस्ट इक्वल टू वन हो जाएगा, A two by A one whole square तो एक नेग्लिजिबल क्वांटिटी है, तो ये वाला क्वांटिटी पूरा पूरा वन हो जाता है, तो इसको आप निगलेक्ट कर सकते हैं। तो, तो टाइम हो जाएगा A one by A two two times root H I minus root H F divided by root two G. अब इस फॉर्मूले से आप देख सकते हैं कि अगर इनिशियल हाइट एच आई है और फाइनल हाइट ज़ीरो हो जाता है, यानी कि पूरे Liquid Tank को डिस्चार्ज होना है, तो उसके लिए कितना टाइम लगेगा मैं बताता हूँ। आप एच एफ को ज़ीरो कर दीजिए तो देखिए टाइम क्या हो जाएगा, उस केस में टाइम हो जाएगा T is equal to A one by A two तो रहेगा ही, ये टू और रूट टू जी नीचे में है तो ये root under two H by G हो जाएगा। तो ये हो जाएगा time taken to discharge the complete tank. H I कर देते हैं, इनिशियल जो भी उसकी हाइट थी। तो ये जो हमने अभी डिराइव किया है ये क्या है, time taken to discharge the complete tank. इस फॉर्मूले को मैं हटा देता हूँ, ये तो आपने समझ ही लिया होगा, सिंपल इंटीग्रल कैलकुलस से आ गया कि अगर वाटर लेवल को एच आई हाइट से एच एफ हाइट तक रिड्यूस होना हो तो टाइम टेकन क्या हो जाता है, ये हो जाता है। अगर एच एफ ज़ीरो हो गया यानी कि कंप्लीट लिक्विड डिस्चार्ज हो गया तो टाइम क्या हो जाएगा, A one by A two root under two H I by G. अब इस पूरे लेक्चर में मैं कहीं लिक्विड बोल रहा हूँ, कहीं वाटर बोल रहा हूँ, या आप लिक्विड कहिए या वाटर कहिए, कोई फ़र्क तो पड़ना नहीं है। अब ये जो टाइम हमने फाइंड किया है ये किस चीज़ का टाइम है, time for liquid to be completely discharge from that large tank. ये जो टाइम है आप देखेंगे कि अगर आप हाइट एच आई से किसी बॉडी को ड्रॉप करते हैं तो ग्राउंड लेवल तक आने में जो टाइम लगता है उससे मिलता जुलता है। अगर आप हाइट एच आई से किसी बॉडी को ड्रॉप करते हैं तो ग्राउंड तक आने में कितना टाइम लगता है, H I is equal to half G T square कह सकते हैं ना, क्योंकि इनिशियल वेलोसिटी तो जीरो है, तो टाइम क्या हो जाएगा root under two H I by G. ये तो आप लोगों ने बेसिक काइनेमेटिक्स में पढ़ा ही होगा। आप ये फॉर्मूला देखिए, time is equal to root under two H I by G और ये टाइम है A one by A two root under two H I by G, दोनों काफ़ी कुछ मिलता जुलता है। उसी तरह ये जो वेलोसिटी ऑफ एफ्लक्स हमने डिराइव किया वो क्या था, V two is equal to हमने लिखा था ना root under two G H, ठीक है, उसका एग्जैक्ट फॉर्मूला में ये डिनोमिनेटर में पूछ भी आती है, लेकिन अगर इसको हम लोग नेग्लेक्ट कर दें क्योंकि ये अप्रॉक्सीमेटली इक्वल टू वन होता ही है, तो ये वेलोसिटी भी देखिए किससे मिलता जुलता है। अगर आप हाइट एच आई से किसी बॉडी को ड्रॉप करते हैं तो ग्राउंड तक आते आते उसकी वेलोसिटी क्या हो जाती है, root under two G H. तो आप वाटर को ड्रॉप, तो वाटर अगर एच आई हाइट से आए नीचे तो यहाँ पर वेलोसिटी क्या है, root under two G H. और कोई बॉडी भी एच आई हाइट से ड्रॉप हो जाए तो उस केस में भी वेलोसिटी क्या होती है, root under two G H. देखिए दोनों सेम मैच कर रहा है, लेकिन टाइम वाले केस में आप देख रहे हैं कि मैच तो नहीं कर रहा है, मिलता जुलता है। लिक्विड के केस में पूरे लिक्विड को डिस्चार्ज होने में टाइम लग जाता है root under two H I by G, into करना पड़ता है A one by A two. ये एक लार्ज फैक्टर है क्योंकि ए वन क्या होगा, ten times twenty times this A two होगा, यानी कि टाइम ऑफ लिक्विड डिस्चार्ज जो है वो टाइम ऑफ फ्लाइट से बहुत ज़्यादा होता है। तो ये दोनों में अंतर है, ये ध्यान से देखिए। तो टाइम ऑफ लिक्विड डिस्चार्ज जो है वो टाइम ऑफ फ्लाइट से बहुत ज़्यादा है। अब इसका एक फिजिकल रीज़न भी है कि ये टाइम क्यों ज़्यादा है, मैं बताता हूँ। अब ये सब चीज़ आपको एग्जाम में कभी नहीं पूछा जाएगा, लेकिन कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग के लिए समझिए कि क्यों ज़्यादा है। जब कोई बॉडी ऊपर से नीचे गिरता है तो क्या होता है, इसकी वेलोसिटी ठीक है यहाँ पे जीरो है, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, नीचे आते ही वन हो गया, फिर मान लीजिए फोर हो गया, सिक्स हो गया, कुछ बढ़ता जाता है ना, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी के कारण नाइन हो गया, सिक्सटीन हो गया, करते करते वो ग्राउंड लेवल पे आ जाता है। तो किसी बॉडी को अगर आप ऊपर से नीचे गिराते हैं तो बस शुरुआत में उसकी इनिशियल वेलोसिटी जीरो रहती है, उसके बाद उसकी वेलोसिटी तो बढ़ती जाती है, one two three four five बढ़ती जाती है। ये होता है बॉडी के केस में। लेकिन लिक्विड के केस में देखिए क्या हो रहा है, इस लिक्विड का जो लेवल ड्रॉप हो रहा है तो इसमें देखिए क्या है, जो लेवल ऊपर में है इसकी वेलोसिटी क्या है, हम लोग अज्यूम करते हैं वेलोसिटी इसकी जीरो है क्योंकि क्रॉस सेक्शन एरिया ए वन बहुत ज़्यादा है, तो ये वेलोसिटी को हम लोग जीरो या ऑलमोस्ट इक्वल टू जीरो मान के चलते हैं। जब ये वाटर लेवल नीचे आ जाता है तब भी इसकी वेलोसिटी ज़ीरो रहती है, और नीचे आ गया तब भी इसकी वेलोसिटी ज़ीरो रहती है। तो वाटर लेवल जो है, टॉप वाला जो सरफेस है, उसकी वेलोसिटी तो through out the descent zero ही रहती है ना। यहाँ पर वेलोसिटी ठीक है कि root under two G H होता है, लेकिन ये वेलोसिटी भी देखिए घटते जा रहा है। Root under two G H तो इसकी वेलोसिटी बिल्कुल शुरुआत में होगी जब ये वाटर अपने हाइट एच पे है। जब ये वाटर लेवल नीचे आता गया तो ये वाली वेलोसिटी भी घट रही है, ठीक है। तो एक फैक्टर तो यहाँ से आया कि ये वेलोसिटी घटती जा रही है, साथ ही साथ ये भी है कि यहाँ से जो वाटर लेवल ड्रॉप हो रहा है, जो लिक्विड लेवल ड्रॉप हो रहा है, तो लिक्विड लेवल का जो सरफेस देखिएगा तो सरफेस में हर जगह सरफेस के टॉप में तो वेलोसिटी जीरो ही है। मैकेनिक्स में जब हम लोग किसी बॉडी को ड्रॉप करते हैं तो वैसा नहीं होता है। मान लीजिए कि आपने किसी बॉडी को ड्रॉप किया ऊपर से, तो इनिशियल वेलोसिटी ठीक है जीरो है, लेकिन एक सेकंड के बाद इसकी वेलोसिटी मान लीजिए कि टेन हो गई, फिर ट्वेंटी हो जाएगा, थर्टी होगा, फोर्टी होगा, बढ़ता जाएगा, जीरो तो फिर नहीं होगा ना। लेकिन लिक्विड लेवल के केस में देखिए क्या हुआ, इनिशियली टॉप सरफेस की वेलोसिटी जीरो है, थोड़ी देर बाद ये सरफेस नीचे आ गया तब भी ये सरफेस की वेलोसिटी जीरो है, थोड़ी देर बाद और नीचे आया फिर भी सरफेस की वेलोसिटी जीरो है, फिर जीरो है, यानी कि ये तो बहुत ही धीरे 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 स्लगिश तरीके से लिक्विड डिस्चार्ज हो रहा है ना। और ये जो टैप है जिसके थ्रू वाटर निकल रहा है, इनिशियली तो बेचारा ये two G H under root velocity था इसके पास, लेकिन जैसे जैसे हाइट डिक्रीज होता गया लिक्विड सरफेस का, ये वाली वेलोसिटी भी घटती गई, यानी कि इसका भी स्पीड घटता गया। तो इन्हीं दोनों फैक्टर के कारण जो टाइम ऑफ लिक्विड डिस्चार्ज है ना, देखिए ये A one by A two times हो गया, बहुत ज़्यादा हो जाता है।